Dosto, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका भी Post Office में RD Account है तो आप अपने RD Account का घर बैठे ही बैलेंस और Mini Statement जो है किस तरह से इजीली चेक करके पता कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है इसका बैलेंस व Mini Statement चेक कर सकते हो। तो इसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें, वह आप भी इजीली जो है अपना बैलेंस व Mini Statement चेक करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। RD Account का बैलेंस व Mini Statement चेक करने के लिए आपके पास चाहे लैपटॉप हो या फ़ोन हो, इसमें जो भी ब्राउज़र यूज कर रहे हो ब्राउज़र के सर्च बॉक्स को ओपन करना है और आपको इंडिया पोस्ट जो है इसमें टाइप कर लेना है। जैसे ही आप इंडिया पोस्ट टाइप करोगे इस तरह से Post Office की जो है वेबसाइट आपके सामने खुल के शो हो जाएगी। इसमें देख सकते हो जो फर्स्ट वाला लिंक है government of India department of post, जो फर्स्ट वाला लिंक है इंडिया पोस्ट का, इसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और जो है इसी के द्वारा हम इजीली अपने जो है Account का बैलेंस व Mini Statement पता कर लेंगे। तो जैसे ही आप करोगे इस तरह का ऑप्शन आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो एक ऑप्शन है बैंकिंग एंड रेमिटेंस। इस बैंकिंग एंड रेमिटेंस के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही फिर मेरे सामने जो है नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। इसमें जो ई पासबुक का ऑप्शन दिया हुआ है, ई पासबुक के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं ई पासबुक के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, ये साइट हमारी जो है दूसरी वेबसाइट पर हमारे को रीडायरेक्ट कर, कर देगी। तो इसको आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद पेज लोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो हमारे को जो थोड़ा सा इंतज़ार करना है। तो इस तरह से नेक्स्ट पेज जो है खुल के इस तरह से हमारे को जो है शो हो जाएगा। अभी हमारे को क्या करना है कि यहाँ पर इंटर मोबाइल नंबर और इंटर कैप्चा, यानी आपको जो है अपना मोबाइल नंबर इसमें एंटर करना है मोबाइल वाले बॉक्स में, और जो नीचे कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा आपको एंटर कर देना है। और पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए नीचे जो लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है इसको हमारे को लॉगिन कर देना है। तो जैसे ही मैंने लॉगिन किया, हमारे जो मोबाइल नंबर इसमें एंटर किए थे उसमें एक 6 डिजिट की जो ओटीपी आ गई है। तो ओटीपी के 6 बॉक्स बने हुए हैं। आपको यहाँ पर जो है आपके पास जो ओटीपी रिसीव हुई है वो ओटीपी आपको यहाँ पर जो है एंटर कर देनी है। और एंटर करने के बाद नीचे जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है इसको हमारे को सबमिट कर देना है। तो मैं ओटीपी डाल के इसको सबमिट कर देता हूँ। जैसे ही हम इसको सबमिट करेंगे, सबमिट करते ही जो है नेक्स्ट पेज इस किस तरह से खुल के शो होगा। इसमें POSB e passbook click here, तो इसमें जो क्लिक here का ऑप्शन है, क्लिक here वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही करूंगा नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल के हो जाएगा। इसमें scheme type, account number, registered mobile number, captcha डाल के इसको कंटिन्यू कर देना है। तो स्कीम टाइप में जो है Post Office की, इसके द्वारा हम सभी जो Post Office का चाहे कोई भी Account हो सेविंग से रिगार्डिंग को सभी का बैलेंस पता कर सकते हैं। परंतु अभी हमारे को अगर RD का पता करना है तो हमारे को जो है इसमें जाके और जो RD का ऑप्शन दिया हुआ है RD को ही सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में हमारे को जो इसका RD का हमारा Account नंबर है, Account नंबर इंटर करना है, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर करना है और कैप्चा इंटर कर देना है। इसके अलावा भी आप देख सकते हो इसमें जो है टाइम डिपॉजिट, MIS, और सीनियर सिटीजन, पीपीएफ यानी Post Office की सभी सर्विस का आप पता कर सकते हो। तो मैंने इसमें जो है RD के ऑप्शन को सेलेक्ट कर दिया है। अभी मैं इसमें जो भी डिटेल जो फिल करनी है, जैसे मोबाइल नंबर हो गया, अकाउंट नंबर, कैप्चा, ये मैं पूरी डिटेल इसमें फिल कर लेता हूँ। और फिल करने के बाद में आपको जो है पेज को सबमिट कर देना है। तो दोस्तों ये बहुत ही ईजी तरीका है कि हम Post Office के किसी भी सेविंग प्लान का जो है इजीली जो है इस तरह से पता कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही मैंने कंटिन्यू किया, पेज लोड हो रहा, लोड होने के बाद जहाँ जो मोबाइल नंबर मैंने इंटर किया था उसके ऊपर एक ओटीपी मेरे को रिसीव हो जाएगी सिक्स डिजिट की। तो यहाँ पर छः बॉक्स बने हुए हैं ओटीपी के, वो ओटीपी मेरे को इंटर करके और इसमें मेरे को वेरीफाई का जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है इसको वेरीफाई कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप वेरीफाई करोगे, देखो आपके सामने दो ऑप्शन आ गए, बैलेंस इंक्वायरी और Mini Statement. जो भी आपको चेक करना है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर जो है फर्स्टली जैसे बैलेंस इंक्वायरी के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ तो दोस्तों मेरा बैलेंस जो है शो कर दिया। तो इस तरह से दोस्तों बड़ी ही आसानी से आप जो है किसी भी स्कीम का पता कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद, thank you.
Dosto वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.